कंगना रेनाथ हमेशा ही अपने बयानों की वजह से चर्चाओं में बनी रहती है इन दिनों कंगना को जो भी फिल्म पसंद आ रही है वो दिल खोल कर उसकी तारीफ करती नज़र आ रही है अब कंगना ने बाबल खान और त्रिप्ती डिमरी की तारीफ की दरसल हाली में इनफान खान के बेटे बाबल खान के डेब्यू फिल्म कला ओटीडी प्लाटफॉर्म नेट्फिलिक्स पर रिलीज हुई जिसके बाद कई फिल्म स्टार्स बाबल की आक्टिंग की तारीफ कर रहे हैं अब इस लिस्ट में कंगना रनाउत का नाम भी शामिल हो गया है कंगना रनाउत ने भी बाबल की पहली फिल्म कला देख ली उन्होंने डारेक्टर अन्विता दत के साथ साथ बाबल और त्रिप्ती डिमरी की जम कर तारीफ की कंगना ने सोशल मीडिया पोस्ट में ये भी लिखा कि वो फिल्म से अपनी नजरें नहीं हटा पा रही है कंगना ने अपने इंस्टेग्राम स्टोरीज में लिखा कला एक ग्रेट फिल्म है ये आपकी सामान्य थ्री आक्ट स्ट्रक्चर है ना कि फिजिकल वर्ल्ड की लिटरल स्टोरी ये एक रचनात्मक चेतना का मेटफॉरिकल रिप्रेजेंटेशन है इसे खुले दिमाग से देखें और फ्लो में चलने दे मैजिक आपके सामने होगा कंगना ने आगे लिखा कला की डारेक्टर अन्विता इस समय सबसे क्रियेटिव लोगों में से एक है मुझे फिल्म क्वीन में साथ काम करने का सौभाग्य मिला था एक डारेक्टर के तौर पर उनकी दूसरी फिल्म बुलबुल में एक धमाकेदार डारेक्शन के बाद वो मानव मानस की गहराईयों में प्रवेश कर जाती है कंगना इसके अलावा आगे लिखती है सभी डिपार्टमेंट ग्रेट है खास तोर पर बाबल का डेब्यू बहुत बढ़िया है त्रिप्टी डिमरी एक साथी हिमाचली पहाडी गर्ल मुझे बहुत गर्व महसूस करवाती है मैं उस पर से अपनी नजर ही नहीं हटा पाती हूँ मतादे की फिल्म कला में आजादी के बाद के भारत को दिखाया गया है कहानी संगीत की दुनिया से जुड़ी हुई है ये कहानी उस सफल गाइका पर आधारित है जो 40 के दशक की फिल्मों को अपनी आवास से नवासती है और अपने अतीत से जूज रही है इस गाइका का एक ऐसा काला अतीत है जो उसके आज पर और सफल करियर पर मंडराता रहता है नेट्फलिक्स पर रिलीज हुई इस फिल्म को काफी पसंद किया जा रहा है मतादे की कंगना रनाउत इससे पहले साउट की फिल्म कांतारा की भी जम कर तारीफ कर चुकी है बात करें कंगना रनाउत की तो वो इन दिनों अपनी फिल्म एमरजेंसी की शूटिंग में बिजी है जिसे लेकर वो लगातार चर्चाओं में बनी हुई है फिल में वो इंदरा गांधी का किरदार निभाती दिखाई देंगी फिल में कंगना के साथ अनुपम खेर महिमा चौधरी समेत कई बड़े सितारे नजर आएंगे वैसे आपका इस खबर पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बॉलिवर्ट से जड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ